Hello friends, welcome to my channel. I am Manoj Kumar. और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक प्रॉब्लम की। दोस्तों कई बार जब हम सॉफ्टवेयर अपने सिस्टम पे इंस्टॉल करते हैं तो हमें एक बेसिक सी जावा रिलेटेड एरर जो है वो फेस करनी पड़ती है। कौन सी एरर, मैं आपको एक बार करके दिखा दूं। लेट से ये एक छोटा सा एक बी आई का मेरा प्लगइन है जिसको मैं किस पर इनबिल्ट करना चाहता हूं, अपने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के ऊपर ये प्लगइन मेरा अप्लाई होगा। इस प्लगइन के लिए जब मैं इसको रन करता हूं तो सॉफ्टवेयर मेरा एक अलग तरीके की एरर मुझे देता है। क्या कि Java run time environment not installed, क्योंकि सिस्टम मेरा क्या है, सिस्टम मेरा विंडोज बेस है। और ये कहानी कब आती है, कई बार जब मैं नया ऑपरेटिंग सिस्टम अपने सिस्टम में डालता हूं और डालने के बाद में कोई नया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की कोशिश करता हूं तो वहां पर ये इस तरीके की जो प्रॉब्लम है कि जावा का रन टाइम environment उसको नहीं मिलता है, इस वाली प्रॉब्लम को हमें फेस करना पड़ता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे दूर करेंगे दोस्तों, आज की वीडियो में हम यही देखने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं और पहुंचते हैं सीधे कहां पर, क्रोम पर। और क्रोम ब्राउजर पे जाके सिंपली लिखते हैं Java run time environment downloaded for Windows 7। Let's see, कोई भी हो सकता है आपका विंडोज 7। आप चाहो तो यहाँ पे 32 बिट भी दे सकते हो अपना। और सिंपली यहाँ पे सबसे पहले आपके पास जो लिंक आता है आपको उसी लिंक पर क्लिक कर देना है। सिंपली ये पेज खुलता है, इस पेज पर आपको फाइंड आउट करना है अपने लिए जावा का वो लिंक जो आपके लिए सूटेबल हो। तो आपको सबसे पहले तो अपने सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन पता होनी चाहिए कि आपके सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन क्या है। सिंपली आप जाइए, यहाँ पे आप इजीली देख सकते हैं कि आप क्या सिस्टम यूज़ कर रहे हैं। 32 बिट का आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है और आप यूज़ कर रहे हैं दोस्तों क्या, विंडोज़। तो विंडोज़ क्योंकि यहाँ पे जेन्युइन विंडोज़ है, कुछ नहीं, 32 बिट की है, कुछ नहीं करना है मुझे। 32 बिट वाला जो मेरा सॉफ्टवेयर है या जो मेरा जावा का एनवायरनमेंट का लिंक है उस पर क्लिक करना है और डाउनलोड करना है। नीचे यहाँ मैक के लिए, लाइनक्स के लिए, सोलेरिस के लिए, सभी के लिए लिंक दिए हुए हैं। तो यहाँ पर विंडोज़ वाले पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही क्लिक करता हूँ नीचे मेरे को एक जावा का जो डॉट ई एक्स फाइल है वो डाउनलोड हो जाती है। सिंपली इसको रन करते हैं दोस्तों।
उसके बाद दोस्तों देखिए आपके पास इस तरीके का मैसेज जो है वो आपकी स्क्रीन पे आ जाता है। आप बढ़ते हैं आगे के स्टेप की तरफ, देखते हैं कि सच में इसने हमारे सॉफ्टवेयर के इंस्टॉलेशन को कंप्लीट कराने में हमें हेल्प की भी है कि नहीं। सिंपली दोस्तों डबल क्लिक करते हैं एक बार, यस करते हैं, इंग्लिश पे क्लिक करते हैं और देखिए अब की यहाँ पे हमारी जो वो एरर थी वो एरर यहाँ पर सक्सेसफुली रिमूव हो गई है और अब हम अपने सॉफ्टवेयर को इजीली नेक्स्ट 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 करके फिनिश कर सकते हैं। तो सिंपली क्लिक करता हूँ नेक्स्ट के ऊपर, देन अगेन नेक्स्ट, और यहाँ पर दोस्तों मेरा वो प्लगइन जो है bi publisher का जो प्लगइन है वो यहाँ पर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है। After completion of this installation we can easily find out the add-ins और add on patch on Microsoft Office या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट। ये देखिए दोस्तों ये यहाँ पर फिनिश हो गया। फिनिश होने के बाद एक चीज़ तो यहाँ क्लियर होगी कि Java runtime environment का जो एरर आता है उसके लिए छोटा सा एक जावा का फाइल डालने भर से मेरा सॉल्यूशन जो है वो हो जाता है। और मेरा कोई भी most of the time Oracle के सॉफ्टवेयर को जावा का ये प्लगइन चाहिए होता है, जावा का ये पैच चाहिए होता है, तो उसको डालते ही मेरे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाते हैं। सो दोस्तों हमने इस वीडियो में देखा कि किस तरीके से जावा की जो रन टाइम की एरर आती है उसको कैसे रिमूव कर सकते हैं या उसका सॉल्यूशन कैसे डिजाइन कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो में थोड़ी बहुत नॉलेज आप तक पहुंची हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और दोस्तों अपने भाई के इस काम को मोटिवेट करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, सो that हम इस तरीके की छोटी-छोटी सही बट नॉलेज वाली वीडियोस बनाते रहें। फिर से मुलाकात होगी नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।